आज के इस वीडियो में बात करेंगे A.E.C.C के बारे में। सब्जेक्ट हमारा Communication है जो हम पढ़ते आ रहे हैं। यूनिट हमारी टू कंटिन्यूस ही चल रही है। इससे पहले चार वीडियो यूनिट टू पर बना चुका हूँ मैं, पांचवा पार्ट है यूनिट टू का ये। चारों वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप देख सकते हैं उसको। आज का जो वीडियो का हमारा टॉपिक है वो है Barriers to Communication. देखिए, Barriers to Communication को हिंदी में कहते हैं संप्रेषण में आने वाले अवरोधक या संप्रेषण के दौरान आने वाली बाधाएं। ठीक है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे आज। सबसे पहले जान लेते हैं कि इसका मीनिंग क्या होता है बैरियर्स का। देखिए, Communication का जो ऑब्जेक्टिव होता है, जो उद्देश्य होता है, वो सामने वाले तक अपना मैसेज या सूचनाओं को पहुंचाना होता है। जब तक हमारा मैसेज या सूचना या विचार या आइडिया सामने वाले तक पहुंच नहीं जाते, तब तक हमारा जो Communication है वो कंप्लीट नहीं होता। तो बहुत बार ऐसा होता है कि जो हम सामने वाले को, रिसीवर तक जो इन्फॉर्मेशन पहुंचाना चाहते हैं, जो बात उसको बताना चाहते हैं, वो उसको समझ नहीं पाता है या उस तक वो बात क्लियरली पहुंच नहीं पाती है। तो जिन वजह से वो बात नहीं पहुंच पाती है, जिन कारणों से वो Communication कंप्लीट नहीं हो पाता है, उसे हम कहते हैं बैरियर्स ऑफ Communication. अब ये डिफरेंट टाइप का हो सकता है। हो सकता है कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा नॉइस हो, एनवायरनमेंट ठीक ना हो, ठीक है, और लोगों के अपने खुद के एटीट्यूड होते हैं, उनकी परसेप्शन होती है, इमोशंस होते हैं, उनके खुद के विचार होते हैं। लोगों के अंदर खुद ऐसी एबिलिटी होती है कि अपने हिसाब से वो सामने वाले की इन्फॉर्मेशन को लेते हैं। तो ये सभी चीज़ें हैं जो कम्युनिकेट को बैरिकेड करती है, Communication को इनकम्प्लीट करती है या फेल कर देती है Communication को। इसी के बारे में डिस्कस करते हैं। देखिए, जो बैरियर्स हैं उनको दो भागों में बांटा गया है। पहला है चैनल नॉइस, दूसरा है सिमेंटिक नॉइस। चैनल नॉइस की अगर मैं बात करूं तो बेसिकली चैनल नॉइस के अंदर अनवांटेड इंटरफेरेंस, स्नैग, ठीक है, ये सब चीज़ें होती हैं जो कम्युनिकेट को बैरिकेड करती है। फॉर एग्जांपल, नॉइसी मार्केट है, इनएलिजिबल हैंड राइटिंग है, कुछ ऐसी लिखी गई हैंड राइटिंग है जो आप पढ़ नहीं सकते, अपठित है, ठीक है, अपठनीय है। नॉइजी मार्केट से मतलब लोगों की भीड़ भाड़ बहुत ज़्यादा है या डीजे बज रहा है, ढोल बज रहा है, तो ऐसी जगह पर क्या होगा, Communication पूरा नहीं हो पाएगा, रिसीवर तक जो बात हम पहुंचाना चाहते हैं वो उस तक नहीं पहुंच पाएगी। फिजिकल नॉइस, चैनल नॉइस के जो उदाहरण हैं वो ये सभी हैं। पहला आता है इसमें फिजिकल नॉइस। फिजिकल नॉइस मैंने आपको बता दिया, वातावरण ठीक नहीं है, जो एनवायरनमेंट है Communication के लिए वो ठीक नहीं है। जैसे बहुत ज़्यादा शोर है वहाँ पर, ठीक है, आवाज़ें ज़्यादा हैं, लोगों की भीड़ ज़्यादा है, या डीजे बज रहा है, ढोल बज रहा है, तो ऐसी जगह पर क्या होगा, Communication कंप्लीट नहीं हो पाएगा।
दूसरा आता है यूज़ ऑफ इनएप्रोप्रिएट मीडिया। देखिए, रिसीवर के हिसाब से हमें माध्यम का चयन करना होता है, यानी जिस व्यक्ति को हम कोई बात या मैसेज समझाना चाह रहे हैं तो जिस माध्यम से हम समझा रहे हैं, मान लो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ हिंदी, मैं यूज़ कर रहा हूँ लैंग्वेज इसलिए ताकि आपको समझ में आ सके, लेकिन आप लोग समझते हो तमिल, तो क्या आप समझ पाओगे? ये बैरिगेट हो जाएगा, यहाँ पर Communication क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा। तो मुझे आप लोगों के हिसाब से माध्यम का प्रयोग करना होगा, अप्रोप्रिएट मीडिया का प्रयोग करना होगा, तभी Communication कंप्लीट होगा। थर्ड है इंफॉर्मेशन ओवरलोडेड। देखिए, जो भी सूचना हम रिसीवर को देना चाह रहे हैं वो ओवरलोडेड नहीं होनी चाहिए। जितना हो सके संक्षिप्त में सामने वाले को समझाने की कोशिश की जानी चाहिए और उतनी ही बात उसको बतानी चाहिए जितनी बात वो उसको ले सकता है। फोर्थ आता है fear of superiors. Fear of superiors के अंदर जैसे हम अपने से सुपीरियर्स को कुछ समझाना चाहते हैं तो हम समझा नहीं पाते हैं, किन कारणों से हम हेजिटेट हो जाते हैं, हम डर जाते हैं कि सामने वाले को मुझसे ज़्यादा नॉलेज है। उस टाइम पे क्या आता है, फियर ऑफ सुपीरियर्स का फैक्टर सामने आ जाता है। मान लो मुझे अपने सीनियर को कुछ समझाना है तो कहीं ना कहीं मेरे अंदर एक ऐसी भावना आ जाएगी कि मेरे सीनियर को तो मुझसे ज़्यादा पता है, तो मैं जितना उसको बताना चाहता हूँ मैं उसको नहीं बता पाऊँगा। ये भी कम्युनिकेट को बैरिकेड करता है। Lack of basic communication skill, अगर मेरे अंदर बेसिक Communication की स्किल्स की कमी होगी या किसी भी सेंडर के अंदर बेसिक Communication स्किल्स डेवलप नहीं होंगे तो वो सामने वाले को अपनी बात नहीं समझा पाएगा। सेकंड लास्ट है Communication सेलेक्टिविटी। देखिए, जो संप्रेषण का हम चूज़ कर रहे हैं, जिसको हम सिलेक्ट कर रहे हैं, वो सामने वाले के हिसाब से होना चाहिए, उसकी एज के हिसाब से होना चाहिए। फॉर एग्जांपल, फिफ्थ क्लास के बच्चे को यदि हम कुछ समझा रहे हैं तो उसका एक मेंटल स्टैंडर्ड होगा, उस मेंटल स्टैंडर्ड के हिसाब से ही हमें Communication को सिलेक्ट करना होगा। ये नहीं कि फिफ्थ स्टैंडर्ड के बच्चे को हम कुछ ऐसी बातें बताएँ या ऐसे ही शब्दों का प्रयोग करें जो उसको समझ में ही ना आए, तो ये भी कम्युनिकेट को बैरिकेड करता है। और लास्ट है पुअर लिसनिंग। पुअर लिसनिंग अर्थात जब रिसीवर ध्यान देकर ना सुन रहा हो आपकी बातें, वो आता है पुअर लिसनिंग में, तो वहाँ भी कम्युनिकेट क्या होता है, बैरिकेड होता है। सिमेंटिक नॉइज़ की बात करूँ तो सिमेंटिक नॉइज़ जो होता है वो basically with in a message होता है, यानी कि जो सूचना या मैसेज आपको देना चाह रहा है सेंडर, उसी के अंदर जो गड़बड़ी है या जो मिस्टेक है वो सिमेंटिक नॉइज़ कहलाती है। For example, sometimes meaning of word is not always state directly and can also be implied, therefore the communication press fails, process fails. देखिए, कई बार ऐसा होता है जो शब्द या जो लैंग्वेज या जो सेंटेंस आपको बताया जा रहा है वो एग्जैक्टली आप समझ नहीं पाते या रिसीवर उसको समझ नहीं पा रहा है। एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पर एक सेंटेंस लिया है, the bark is strong.
देखिए, बार्क का मतलब होता है भौंकना। नब्बे परसेंट लोग बार्क को समझते हैं भौंकना, लेकिन क्या आपको पता है बार्क का मतलब छाल भी होता है। अब यहाँ पर लिख दिया गया है द बार्क इज स्ट्रॉन्ग, तो एक छोटा सा सेंटेंस है। अब जो लोग इसको आइडिया लगाएंगे वो इसका आइडिया डॉग से रिलेट किया जाएगा इसको, कि द बार्क इज स्ट्रॉन्ग का मतलब है जो कुत्ता है वो स्ट्रॉन्ग तरीके से भौंकता है या बहुत ज़्यादा भौंकता है, कठोर भौंकता है, ठीक है। लेकिन इसका एक अलग मीनिंग भी हो सकता है, the bark of a tree, यानी पेड़ की छाल बहुत मजबूत मजबूत है, स्ट्रॉन्ग है। तो जो शब्दों का हेर फेर हो जाता है या सेंटेंस का हेर फेर हो जाता है उसे कहते हैं हम सिमेंटिक नॉइस। सिमेंटिक नॉइस के अंदर सबसे पहले बात करते हैं हम लिमिटेड वोकेबलरी। देखिए, अगर आपके पास सीमित शब्दार्थ है, यानी कि आपके पास शब्दों की कमी है सामने वाले को समझाने में, तो कम्युनिकेट बैरिगेट हो जाएगा, Communication फेल हो जाएगा। तो लिमिटेड वोकेबलरी इसका एक रीज़न हो सकता है। सेकंड है incomplete formal and informal language. Formal से बात करूं तो अगर आपके पास एक सही पैटर्न नहीं है रिटर्न में समझाने के लिए तो कम्युनिकेट फेल हो जाएगा। इनफॉर्मल लैंग्वेज, अगर आप आमने सामने की बातचीत कर रहे हो और आपका बॉडी लैंग्वेज ठीक नहीं है, आई कॉन्टैक्ट नहीं है रिसीवर के साथ, तो Communication क्या होगा, फेल हो जाएगा। Insufficient knowledge of the subject. देखिए, जिस विषय के बारे में रिसीवर को बताना है, यदि सेंडर को उसके बारे में नॉलेज नहीं है, ज्ञान नहीं है प्रॉपर तरीके से, तो Communication फेल हो जाएगा। Lack of interest both side, अगर दोनों साइड किसी भी सब्जेक्ट को लेकर इंटरेस्ट नहीं है तो Communication फेल हो जाएगा। आपके अंदर जिज्ञासा होनी चाहिए सुनने की और सेंडर के अंदर जिज्ञासा होनी चाहिए किसी भी सूचना या मैसेज को बताने की, तभी कम्युनिकेट Communication जो है कंप्लीट हो पाएगा। ब्लॉक कैटेगरीज, ब्लॉक कैटेगरीज के अंदर आता है हमारा, जैसे हमने या किसी भी व्यक्ति ने अपने खुद के कुछ विचार बनाए हुए होते हैं, उनकी खुद की कुछ विचारधाराएं होती है हर व्यक्ति के लिए, तो वो अपने हिसाब से सीखते हैं। मान लो किसी व्यक्ति के लिए मेरी विचारधारा पहले से ही पॉजिटिव बनी हुई है, तो मैं ब्लॉक कैटेगरी आप समझ गए। उसके बाद बात करते हैं हम लास्ट इमोशनल इंटरफेरेंस की। देखिए, इमोशनल इंटरफेरेंस होता है बहुत ज़्यादा भावुक हो जाना। यदि कोई सेंडर या रिसीवर बहुत ज़्यादा भावुक है किसी विषय को लेकर, या अपने आप पर वो कंट्रोल नहीं कर पाता, अपनी भावनाओं पर कंट्रोल नहीं कर पाता, तो कम्युनिकेट क्या होता है, बैरिगेट हो जाता है, Communication फेल हो सकता है। बहुत ज़्यादा भावुक इंसान, जैसे मान लो किसी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है तो उस टाइम वो कम्युनिकेट नहीं कर पाता, या बहुत ज़्यादा आपने देखा होगा खुशी के अंदर आंसू आने लग जाते हैं, तो उस टाइम पे इंसान जो है बोल ही नहीं पाता है कुछ भी, तो Communication फेल हो जाता है। तो ये सभी चीज़ें हैं जो कम्युनिकेट को बैरिगेट करती हैं। अब हम बात करते हैं कि इन बैरिगेट से हम बचे कैसे, यानी strategies to overcome Barriers to Communication, ऐसी स्ट्रेटजीज जिनके द्वारा हम Communication के बैरियर्स से बच सकते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर सबसे पहला आता है, देखो सेवन सीज आपको बुक में दे रखा होगा, seven S, seven C's, seven C's होते हैं, सेवन सीज के द्वारा हम इससे बच सकते हैं। पहला सी आता है देखो कंप्लीटनेस। जो भी सूचना या जो भी मैसेज हम देना चाह रहे हैं पहले वो कंप्लीट होना चाहिए, पूर्ण होना चाहिए। उसके बाद मोस्ट इम्पोर्टेंट संक्षिप्तता, ठीक है, कॉन्सियसनेस। जो मैसेज या जो सूचना हम दे रहे हैं वो संक्षिप्त होना चाहिए। जितने शब्दों का हम प्रयोग कर रहे हैं, ठीक है, वो शब्द क्लियर होने चाहिए, नीट एंड क्लीन होने चाहिए। जितने कम शब्दों में हम उस मैसेज को समझाना चाहें अच्छे से, उतना होना चाहिए। नेक्स्ट है कंसिडरेशन, विचार हमारे उसके अंदर अच्छे होने चाहिए, ठीक है, क्लियरिटी होनी चाहिए उस मैसेज के अंदर, स्पष्ट मैसेज होना चाहिए। ये नहीं कि बताना हम कुछ चाह रहे हैं और लिख हम कुछ रहे हैं, या लिखने हमने कुछ दिया है बता हम कुछ और रहे हैं। क्लियरिटी होनी चाहिए, सामंजस्य होना चाहिए। मान लो मैं आपको कोई इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ तो वो सामंजस्य का मतलब ये होता है कि पिछले आपके ज्ञान से कोरिलेट होना चाहिए, उनका आपस में सामंजस्य होना चाहिए, तभी आप उस चीज़ को समझ पाएंगे। शिष्टाचार होना चाहिए उसके अंदर, शुद्धता होनी चाहिए। जो भी हम वाक्य, जो भी सेंटेंस, मैसेज, सूचना, आइडिया, विचार रिसीवर को देना चाह रहे हैं वो शुद्ध होना चाहिए बिल्कुल, ठीक है। उसके शब्द जो हम प्रयोग कर रहे हैं वो शुद्ध होने चाहिए। तो ये सेवन सी होते हैं जो strategies to overcome barriers to communication, यानी Communication की बाधाओं से हम कैसे बच सकते हैं, ये सेवन सीज उन्हें बताते हैं। तो इनको कंप्लीट कर लेंगे। इस वीडियो में इतनी बात करेंगे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब this channel और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, तभी आप नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन ले सकते हैं।